उससे पहले मैं आपको आर्ट दिखाओं, यहां पर पढ़ लीजे, यह मंदिर राजा मेरु वर्मा के राज्यकाल मैं सात्मी श्तावदी में बनाया गया था गैस अगर आप इस व्लोग को देख रहे हैं तो इसमें कोई भी शक नहीं है कि आप इस दुनिया के सबसे लखी इंसान हैं क्योंकि आज के इस व्लोग में मैं आपको लेके जाने वाला हूँ यमलोग के दरवाजे के ओपर यहां दोस्तों बिल्कुल सही सुना आपने कोई भी क्लिक वेट नहीं है आज की जो पूरी की पूरी वीडियो है दोस्तों यह पूरी धार्मिक होने वाली है तो यहां से आर बलीव करना सब आपके ओपर अगर आप भगवान शिवशंकर को मानते हो तो मैं आपको आज घुर्माओंगा भरमौर में 84 नामक जगा पे जहां पे कि एक यमराज का टेंपल है जो कि पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं आप इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं तो वहीं पे जो है वो गुफा है जहां से आत्माई परवेश करती है मरने के बाद हर कोई इंसान बड़े से बड़ा छोटे से छोटा हर कोई वहीं पर जाता है तो आज उसी जगापे हम चलेंगे और आप देख सकते हैं पीछे पहाडों का तो वहीं मतलब एकदम से जखा सीन बन रखा है पूरा का पूरा कॉमेंट करके बताईए आपको कैसा लग रहा है और मरको पता है बहुत से लोगों ने चैनल को सब्क्राइब नहीं कर रखा तो आप चैनल को सब्क्राइब कर दो कि आपका भाई फर्स टाइम नर्वस हो रहा है लोगों के सामने कैमरा पक्रने के लिए लोग हैं कि ऐसे होते हैं ऐसे देखते हैं घूर घूर के तो चीज़ आप समझ जाओ बाकी बहुत कुछ है बलोग में बने रहिएगा तेरमी चौदमी श्ताबदी के मंदिर भी आपको मैं दिखाओंगा तो लेट्स गेट स्टार्टेड गाइस अभी जो आप स्क्रीन के सामने देख पा रहे हैं आप सोच रहे होंगे कि सभी के सभी घर हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ हैं सभी के सभी 84 मंदिर एक साथ हैं आप ये बोल सकते हैं कुल मिलाके कि ये देवताओं का गाओं है और यहाँ पे पुराचिन से कि मैंने मां तो यमिन का मखाना दॅरत आप यहाँ पर दिखेंगे ना वहां पर गडर के तो आपको दिखेगा की वडर एक चं़ जया बार चील के उपर ना मतलब तandır कक पेड़ायस को इसको उपर आदमी चड़ते हैं तो और यहाँ पर तो वहई ब्गवान शिप्शंकर क मंदिर है इसको तो मैं आपको explain करवाता हूं तो यह रहा हमारे प्यारे दुलारे शिव शंकर का मंदिर जिसको पूरी की पूरी दुनिया मानती है तो चलिए आपको यहां पर मैं अंदर की तरफ लेके चलता हूं और आर्ट और डिजाइनिंग आप देखेंगे ना साथ मैं जो देवदार का पेड़ है मतलब पूरे के पूरे मंदिर के ओपर यह चार चांद लगा के रख देता है यह अंदर चलते हैं यहां पर मैक्सिमम टाइम पर जो है मंदिर खुले होते हैं बीच-बीच में कोई जो है वह लोक्त होता है तो अब भी थोड़ा मैं ब्लॉक के जल्दी आ गया तो इसलिए घंटी पर जाके चलते हैं जय भूले शंकर तो जो भी भूले बाबा के भक्त हैं उनको में यहां पर दर्शन करवा रहा हूं यह वेडियो के थ्रू शिव लिंग बिराजमान है और यहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही अध्वुत दर्शन जो है दोस्तों आपको यहां पर देखेंगे और काफी पुराना यह शिव शंकर का मंदिर है और आर्टिंग अगर आप देखेंगे ना तो पूरे के पूरे मंदिर में आप कहीं भी देख लो मतलब कि यार मैं इतना बोल सकता हूं कि कोई आज का जो कलाकार होगा ना वो भ कीच में चीजे देखेंगे यहां पर उस टाइम पे रैट वगज़रा तो होता नहीं था है ना कि रैट शोगया में हो गया क्शिमेट हो तो उस टाइम पर क्या करते थे जो यहां पर नालमक लुटती है उसको पीश कर लगाई जाता यह मैं Con respiratory नहीं और मैंना ऐसा सुना ज देखवाते हैं जो यहां पर होता है और यह देवदार का पेड़ तो मतलब आप समय जी सकते हैं कि क्या ही ना मतलब मेरे पास ड्रोन नहीं है बरना दोस्तों मैं आपको पूरा-पूरा शूट करके दिखाता और वहां पर आप आप आर्टिंग देखो एक वार तो आप देख से नीचे उत्रते ही आपको सामने दिख जाते हैं नंदी बैल जो कि शिवसंकर की सुवारी है अप यहां पर आप देखेंगे पूरा-पूरा जो बैल है यह बना हुआ है पीतल से थोड़ा क्लोज करके आपको मैं दिखा देता हूं एक बहुत ही इंट्रस्टिंग सा जो फ सा यहां पर है थोड़ा अधर पर है तो आप देखिए कि पूंच कटी थी कहा जाता है कि पहले नंदी वैलकम हूं जो है वो इस तरफ था जहां से मैं कैमरा घुमा रहा हूं और मतलब बैक साइड शिव की तरफ थी तो भोलेनत काफी बुस्ता हुआ थी इस चीज से तो उ यहां पर आप देखेंगे नर्स मंदर जो कि शिरेक्रिशन के अवतार थे नरवतार तो यह मंदर दस्मी या ग्यार्मी श्ताबदी में बना बताया जाता है तो चलिए लेके चलते हैं आपको मंदिर की तरफ अंदर की और तो यहां पर आप देख सकते हैं यह पूरा का होता था आप अच्छे से इन चीजों को अगर एक्स्प्लोर करेंगे तो देख पाएंगे और यह पूरे की पूरी टेंपल के उपर ना ऐसे ही जो है वो डिजाइन बना हुआ है आप देख सकते हैं हलांकि मंदिर की जो हाइट है वो काफी ज्यादा है तो ऐसे करके मैं अपराद है आप देख सकते हैं नरसिंग यह है मंदिर और अभी जो है वो यहां पर मैक्सिम मंदिर लोक रहते हैं अभी अनलोक नहीं है तो चली चलते हैं अभी नेक्स टेंपल की तरफ तो दोस्तों अब आ रही है यम्राज का मंदिर दिखाने की और आपको वो गुफा दिखाने की यहां पर मैं आपको सबसे पहले बता दूँ यह है चित्रगुप्त का मंदिर और यहां पर अगर आप देखेंगे तो चित्रगुप्त के मंदिर के अंदर आप जो यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर आत्मा खड़ी होती है और यह जो है यह किताब है और च द्धर्म राज का जहां पर मैं आपको लेकर सुनने मैं एक स्टोरी से लगती है कि यह सच में होता होगा या नहीं लेकिन अगर हम अपने सास्त्रों की बात माने तो मरने के बाद हर एक इंसान को जो है बो जाना होता है कि चेहरी में चित्रगुप्त के पास और जो आप अप बहुत है नहीं तो यहां से अगर आनी सकते हो दिलों में बसते हैं यहां पे पुजारी जी बैठे हुए और बाकी के जो मेरे फ्रेंड एक या दो साथ में आए थे वह बहार की तरफ है यहां आपको एक बार मैं फिर से दिखा देता हूं मेरा यहां पे ना दिल नहीं मान क्योंकि यार देखो बहुत ही बोलते है ना यह नतलौ आपको कहीं ढूणने से नहीं मिलेगी और जो जीवन के मृत्य के बाद जो सचाई है वो यही है गाईस तो यहां से मैं आपको यही जीज बोलूँगा गयार जो भी आप रुक्वेस्ट कर जखते हो इस वीडियो के सबसे पहले चितरगुप्त के पास यहां से पूरा जो लेखा जोका होता है वो यहां पर पूरा पूरा नोट किया जाता है एक इंसान का उसके बाद में वो जाती है वहां धर्मराज के पास जहां पर मैं आभी आपको लेके गया था यहां पर जो आप देख पा रहे हैं इ मेना किसी रीजन के तो यह जो है काफी हतक मतलब आप समझ सकते हैं ना बहुत बुरा होता है फिर और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पहले यह फुली रहती थी और सच बताओं मैं आपको ना एक सीज रेल्टी में जितने भी लोग आज तक इस गुफा में गई भी हैं तो वो कभी लोटके आए नहीं हैं तो दोस्तों कभी भी आप भर्मावर में विजिट करेंगे तो आप जरूर से इस जगह को देख लीजेगा बोला जाता है कि रात के बारा बारा एक एक बज़े के वाद जो है वो काफी हक तक यहां पर अलग-लग तरह की आवाजे सुनाई देख सकते हैं कुछ इस तरह का पूरी की पूरी यहां पर अलग-लग टेंपल हैं अगर हर एक टेंपल आपको एक्सप्लें करूंगा तो 84 टेंपल है हलाकि आगे चलके भी मैं आपके लिए इसकी अलग-अलग वीडियो चलाओंगा तो आप अच्छी तरह से देख सकते हो बनाया गया था मतलब आज से 1300 साल पुराना मंदिर और अकरोट की लकडी से बना हुआ मंदिर है गाईज और यहां पर आठ देखेंगे ना एक बार मतलब क्या ही यार गेट बनाया है पूरा का पूरा और भाई जिस भी मतलब कलाकार नहीं यह बनाया है ना कहा जाता है उस इसके हाथ नहीं थे तो इसने पैरों से यह डिजाइन करा था अपने तो कैसे किया होगा लेकिन पुरानी कदाएं तो यहीं बोलती है और क्या ही मतलब यार क्या चीज बनाई है आप एक बार अच्छी तरह से देखेंगे तो मतलब ऐसा लगता है ना कि उस टाइम पर कौन चीज बनाएं रखिया आप देख सकते हैं कैसे और चमकरार मंदर का नाम है माता लखना देवी शलीए मंदर के अंदर में आपको लेकर चलता हूं मंदर के अंदर का व्यूंग कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया जो वो डिजाइनिग करी है और ओला बनाई हुई है कि आज का बना हुआ है कि आइसे रखाए देखो फिक्स है यह चीज और भैब क्या बनी मसीनों से बनाए गए हैं यहां ओल यह हाथों यहाथ का आ दो लेकिन दोस्तों आपको बता दू द्यासो साल पहले कोई मशीन है नहीं थी और आर्ट में देखिए गैज आप इसकी यहां पे आप देखिए ओपर की तरफ ना अरे भाई महल ही बनागे रखा है पूरा का पूरा थोड़ी सी लाइट जो है वो यहां पे स्ट्रोंग नहीं है वरना दोस्तों मैं आपको दिखाता कि क्या ही मतलब आर्टिंग करी हुई है किस तरह से कैसे डिजाइन किया होगा कितना टाइम इस मंदिल को डिजाइन करने में लगा होगा आप जरा एक बार सोच के देखिए मतलब ऐसी चीज अगर हम हाथ से बनाने प खरोट जो आप जानते हैं ना सारा वही का वही एकेल है यहां पर देखेंगे बहुत ही ऑसम है पीच पीच में आप पत्थर पे आप देख सकते हैं किस तरह पे डिजाइन बनाए है पता नहीं कौन सा स्केल वहा करता था जो कितना अच्छा चलता था पत्थर के उपर भी क क्या ही चीजे आप अगर समझ पाओ तो जरूर से बताना कि यह चीजे है क्या मतलब यार मेरी तो यह सोच समझ से बिलकुल पर है और यहां पर क्यों नहीं डिजाइनिंग दीगी मुझे यह नहीं पता है लेकिन हाँ इसके अगर उपर की बात करें तो यह चीज डिजाइन कर देखेंगे वह चीज डिजाइनड है नीचे जो बिल्कुल सब्सक्राइब लेकिन बागे की चीज़ेज निकलते हैं तो तरवाज्जें की ऊपर हम पहरं ब्लोगर हूँ जो कि आप लोगों के प्यार और स्पोर्ट की वज़े से बनाऊं तो आप अपको यही बोलना चाहूंगा कि अगर आप और चाहते हैं अच्छी तरह से जानना इन टेंपल्स के बारे में किसके फीचे क्या स्टोरी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बैल आइकन को प्रेस कर सकते हैं तो आपसे फिर मलाकात होगी अगली वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करना मत फूलेगा और डिस्क्रिप्शन में मैंने इंस्टाग्राम का प्रेस का लिंक दिया है तो आप वहां पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं तो आपसे अगली वीडियो में प्रेस कर दिन शोबोर टेक रेंट आटा दो